हाय फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे 3bhk flat में कैसे consiled pipe लगाना है। और यदि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लिया तो आप अपने घर पे खुद से consiled pipe लगा सकते हो, पैसा बचा सकते हो। और यदि आपको कोई भी समस्या होता है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना, मैं आपको उसका जवाब ज़रूर दूंगा। मैं आपको इस वीडियो में एक एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आगे भी इतना बड़ा बालकोनी है और ये जो है पहला रूम है और इसके जस्ट राइट साइड में ये दूसरा वाला रूम है। अब आप यहाँ पे गौर से देखो, यहाँ पे एक छोटा सा भगवान रूम है। ये जो छोटा सा है ये एक भगवान रूम है। अब यहाँ पे हॉल शुरू होगा। ये ऐसे करके यहाँ से आया, फिर इस तरीक़ा से यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ से ऐसे करके इस तरीक़ा से यहाँ पे आएगा, फिर यहाँ जाएगा, फिर इस तरीक़ा से ये जो है ये हॉल है हमारा। अब फिर इस साइड आप देख सकते, इसके जस्ट इस साइड आप देख सकते हो एक और रूम है। तो ये टोटल तीन रूम कंप्लीट हो गया। ये तीसरा रूम है हमारा। और इसके जस्ट बगल में यहाँ पर किचन है। ये इतना बड़ा जो है ये किचन है। और किचन के जस्ट बगल में यहाँ पर ये लंबा सा आप जो देख रहे हो ये इतना बड़ा जो है ये लंबा सा ये लेटरिन बाथरूम अटैच है इसमें। यहाँ पर जो लेटरिन बाथरूम और किचन है दोनों के ऊपर बॉक्स बनाया गया है सामान को रखने के लिए। तो यहाँ पे हमें सिर्फ लाइट लगाना होगा, सिर्फ बॉक्स में लाइट लाने के लिए। अब आप यहाँ पे देखो जहाँ पे एक पाइप निकला हुआ है वाइट कलर का। यदि छत पे हमें कोई सा भी लाइट लगाना हो या फिर कुछ कुछ भी लगाना हो हम यहाँ से लगा सकते हैं। और यहाँ जो पाइप जहाँ से आया हुआ है वहीं पे जस्ट मेन बोर्ड है, तो यहीं से सारा जो पाइप है यहीं से सारा पाइप डिस्ट्रीब्यूट होगा। मैं आपको आगे दिखाता हूँ, चलिए मैं आपको पाइप लगा के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले हमें कंसील्ड लाइट बॉक्स लेना है और fan box लेना है और दोनों में कुछ इस तरीक़ा से कूट भर देना है, छोटा छोटा कूट भर देना है। हमें टाइट नहीं भरना है, सिर्फ भर के ऊपर से अच्छे से टेप चिपका देना है ताकि इसमें मसाला नहीं जाए ढलैया वाला। यदि इसमें मसाला चल जाता है ढलैया वाला तो इसका मसाला तो निकल जाएगा, लेकिन यदि इसके अंदर पाइप में चला जाएगा तो पाइप जाम हो जाता है। इसीलिए आप इसे अच्छे से चिपका दो टेप से। और यदि आप कंसील्ड बॉक्स ले रहे हो और fan box ले रहे हो तो आप अच्छे क्वालिटी का लो, क्योंकि जब भी ये इस पर ढलैया होता है तो इस पर लेबर सब चढ़ता है, इससे ये टूटना नहीं चाहिए, इसलिए आप हैवी क्वालिटी का लो। अब हमें ये डिसाइड करना है कि कहाँ पे हमें लाइट लगाना है और कहाँ पे हमें फ़ैन लगाना है। इस रूम के चारों कोना में मैंने लाइट लगाया है और सेंटर में फ़ैन लगा fan box लगा दिया है। तो हमें दीवार से दोनों डिस्टेंस जो है वो सेम होना चाहिए। ये डिस्टेंस भी, ये जो आप देख सकते हो ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस सेम होना चाहिए और लगभग ये डेढ़ फीट या दो फीट होना चाहिए लगभग।
consiled बॉक्स का डिस्टेंस नॉर्मली दीवार से डेढ़ फीट या दो फीट रखते हैं जब मेरा रूम का साइज़ दस बाय दस का या फिर दस बाय बारह का रहता है। यदि आपका रूम का साइज़ ज़्यादा है तो आप consiled बॉक्स का डिस्टेंस दीवार से ज़्यादा कर सकते हो, क्योंकि आपको नॉर्मली ये देखना है जब हमारा सेंटर में फ़ैन रोटेट करेगा तो उसका जो परछाई है नीचे में रोटेट करता हुआ नहीं दिखे। इस तरीक़ा से आपको लाइट को देख के लगाना है। अब हम चलिए दिखाते हैं आपको हमें किस तरीक़ा से पाइप लगाना है। ये जो पाइप है हर एक कंसील्ड बॉक्स और fan box के अंदर लगभग आधा इंच जाना चाहिए। इसमें हम कूट भर दिए हैं तो इसे इसे इसके अंदर डालने में थोड़ा सा दिक्कत होगा, लेकिन तो ज़्यादा दिक्कत नहीं होगा क्योंकि हम उतना ज़्यादा टाइट से नहीं डाले हैं। ये देख सकते हो आधा इंच लगभग हम इस, इसके अंदर डाल देंगे।
और दूसरे साइड चलेंगे हम फ़ैन fan box की ओर। यहाँ पे हम आधा इंच पहले नाप लेंगे और वहाँ से पाइप काट के फिर पाइप को टेढ़ा करके इस fan box के अंदर डाल देंगे। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो आधा इंच हम इस तरीक़ा से मेजर कर लिए। अब हम यहाँ पे इसे इसे काट लेंगे और इसी पाइप को थोड़ा सा टेढ़ा करके, क्योंकि ये सीधे नहीं घुसेगा तो पाइप को आपको थोड़ा सा बेंड करना होगा और बेंड करने के बाद हम इस लाइट बॉक्स में लगा देंगे। ये आप देख सकते हो, यहाँ पर थोड़ा सा टेढ़ा करेंगे पाइप को और इसमें लगा देंगे। और आप जो fan box ले रहे हो, fan box में एट होल वाला fan box लेना और हैवी क्वालिटी का लेना। आप छः होल वाला भी fan box ले सकते हो, लेकिन एट होल वाला यदि आप fan box लोगे तो आपको सुविधा होगा wiring करने में, कोई दिक्कत नहीं होगा। चलिए अब मैं आपको अभी जो पाइप लगाया उसी को मैं आपको दूर से दिखाता हूँ किस तरीक़ा से हमें पाइप लगाना है। इस तरीक़ा से लगा देंगे, फिर यहाँ पर हमें ऐसे काट लेंगे, फिर हम इसको बेंड करके लगा देंगे। चलिए आप देखते हैं यहाँ पे जो है हम यहाँ पे लगा दिए हैं पाइप, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो है पाइप मेरा ये ऊपर ऊपर है। तो यहाँ पे जो लोहा बिछा हुआ रहता है, सरिया जो बिछा हुआ रहता है वो दो लेयर में रहता है। तो आपको उस दोनों लेयर के बीच में आपको पाइप को लगाना है। तो यहाँ पे मेरा पाइप नहीं घुसेगा तो हम डाई की मदद से इसके, इसका जो लोहा है वो थोड़ा सा टेढ़ा कर देंगे, ऊपर की ओर टेढ़ा कर देंगे। और हम देखते हैं, देखो आप इस तरीक़ा से हम इसे लगाते हैं पाइप। यहाँ पे दो लेयर का लोहा रहता है तो दोनों लेयर के बीच में हमें पाइप को लगाना है। जहाँ जहाँ पे आपको दिक्कत होगा वहाँ वहाँ पे आपको टेढ़ा कर देना है पाइप को, ये लोहा को, और पाइप को अंदर से भी घुसाना है। आप देख सकते हो ये अभी सेंटर में, सेंटर में जो लोहा रहता है वो सिंगल लेयर का रहता है, इसलिए यहाँ पे आप, आपको ऊपर ऊपर लोहा दिख रहा होगा। ये आप देख सकते हो थर्ड वाला जो रूम था उसमें हम कौंसिल बॉक्स, लाइट बॉक्स सारा चीज़ लगा दी है। ये आप देख सकते हो चारों साइड हम पाइप लगा दिए हैं और तीन साइड हम पाइप को गिराए हैं बोर्ड के लिए। और इसका जो मेन पाइप आया है जहाँ से इसका wiring कनेक्शन आएगा मेन, ये यहाँ पे आप देख सकते हो ये इस तरीक़ा से यहाँ पे fan box से आया है। ये हॉल से, हॉल जो है यहाँ का वहीं से इसका मेन पाइप आया है। और घर में जो हम पाइप लगाते हैं बोर्ड के लिए नॉर्मली तीन तीन जगह आपको पाइप को गिराना है बोर्ड के लिए। यहाँ पे आप देख सकते हो काम करते करते लगभग शाम हो चुका है, लगभग आठ बज चुका है। अभी मैं आपको दिखाना हूँ ये दूसरे रूम का है। ये चारों साइड में लाइट बॉक्स लगा है, तीन साइड में पाइप लगा हुआ है बोर्ड के लिए, और मेन पाइप जो है सेंटर से आया हुआ है हॉल से। टू ये 3bhk का जो हॉल है वहीं से यहाँ पे ये मेन पाइप आएगा। और ये जो इस सेंटर आप देख रहे हो यहाँ पे ये है हॉल। हॉल में यहाँ पे एक लाइट बॉक्स है, fan box है, और ये जो है आप देख रहे हो वाइट कलर का ये मेन वायर यहीं से आएगा। चल मेरा सारा पाइप लग चुका है कौंसिल बॉक्स। अब मैं आपको सारा चीज़ से वो हमें समझा दे रहा हूँ। यहाँ से ये आप देख सकते हो मेन पाइप, पाइप आएगा मेरा, मेन वायर आएगा। ये यहाँ से ऊपर ऊपर की ओर चला जाएगा और यहीं से ये डिस्ट्रीब्यूट भी हो रहा है। ये यहाँ से यहाँ पे आया, सबसे पहले यहाँ पे एक junction box रहेगा, यहाँ से दोनों साइड डिस्ट्रीब्यूट होगा पहले। फिर यहाँ पे आप देखो ये पहला रूम है, ये दूसरा रूम है, और यहीं से सारा चीज़ डिस्ट्रीब्यूट हुआ है। सबसे पहले हॉल है, हॉल जो है हॉल से ही पहला रूम, दूसरा रूम, तीसरा रूम में डिस्ट्रीब्यूट हुआ है।
और हॉल में जो बोर्ड लगेगा उसका भी पाइप यहाँ पर नीचे में गिराया हुआ है, आप सारा चीज़ यहाँ से देख सकते हो। पाइप आ रहा है, ये तीसरे रूम के आ रहा है। यहाँ से आप देख सकते हो ये जो रूम, ये जो पाइप जा रहा है वो वाला दूसरा रूम का पाइप जा रहा है, ये मेन पाइप जाएगा उस। और आगे में आप देख सकते हो बालकोनी में, बालकोनी में भी लगाया हुआ है। बालकोनी में टोटल चार लाइट लगाया हुआ है। इसी तरीक़ा से आप इस फिगर को देख के आप आसानी से आप अपने घर में consiled pipe लगा सकते हो wiring के लिए। आपको सिंपली ये चेक करना है कि आपको हम, आपको कि कहाँ कहाँ पे आपको लाइट बॉक्स लगाना है, कहाँ कहाँ पर fan box लगाना है, और वो लगा के आपको नॉर्मली जो है सभी पाइप को आपस में जोड़ देना है। यहाँ पे आप देख सकते हो बालकोनी में भी लगाया हुआ है लाइट। बालकोनी का जो स्विच होगा उसके लिए एक बोर्ड गिराया हुआ है बालकोनी में ही। यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे एक छोटा सा बोर्ड गिराया, बोर्ड के लिए पाइप गिराया हुआ है। तो आपको इस तरीक़ा से wiring करना है कि आपका जो लाइट रहे और लाइट से जो आपका स्विच का डिस्टेंस रहे वो मिनिमम रहे, वहाँ पे आपको बोर्ड लगाना है ताकि आप उसके नज़दीक नज़दीक जाके आसानी से आप उसे लाइट को जला सको। और रूम में जो है मिनिमम तीन साइड आपको बोर्ड के लिए पाइप गिराना ही है। यदि तीन साइड आप आप चार साइड भी गिरा सकते हो, लेकिन मिनिमम तीन साइड गिराओ, क्योंकि ऐसा हो सकता है भविष्य में आपको कोई काम हो तो यदि आपको तीनों साइड यदि बोर्ड रहेगा तो आप यदि आप यदि कोई नया चीज़ लाते हो, फ्रिज लाते हो या फिर कुछ और गीजर लाते हो, आप उस साइड में रख सकते हो। आप यहाँ पे गौर से देखो, भगवान रूम में एक लाइट लगाया हुआ है, हॉल में दो लाइट उस साइड लगाया हुआ है सेंटर में, और एक बीच में फैन लगाया हुआ है और दो लाइट इस साइड लगाया हुआ है। यहाँ पे आप देखो ये जो है बाथरूम के ऊपर जो है वो फैन, बाथरूम बाथरूम के ऊपर जो है ये बॉक्स है, बॉक्स में एक लाइट ये और दूसरा लाइट ये है। बाथरूम और किचन के ऊपर हॉल बनाया हुआ है सिर्फ उसके लाइट के लिए, यहाँ उसमें लाइट होने के लिए सिर्फ दो लाइट लगाया हुआ है। और इसका जो मेन स्विच रहेगा वो मेन मेन बोर्ड के पास ही रहेगा। आप, आप इस, इस तरीक़ा से ईजिली किस कहीं पे भी wiring कर सकते हो। wiring के लिए आप consiled बॉक्स आसानी से लगा सकते हो। आपको थोड़ा सा हल्का सा ध्यान देना होगा। और यदि आपको कोई प्रॉब्लम होता है consiled pipe लगाने में या फिर wiring करने में तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, मैं आपको उसका जवाब ज़रूर दूंगा। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद। तो चलिए अब मैं आपको सारा चीज़ एक बार भी दिख, एक ही बार में दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पे दो रूम है, आगे में बालकोनी है, यहाँ पे ये तीसरा रूम है, ये हॉल है। हम यहाँ पे दूसरा छत पे चढ़ के वीडियो बना रहे हैं ता, ताकि एक बार में ही सारा वीडियो आ जाए। यहाँ पे आप देख सकते हो ये बहुत ही अच्छा सा wiring किया।